हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, RRB NTPC and group D joining update. अभी तक आप समझ लीजिए NTPC CBT one result भी नहीं आया है और ग्रुप डी का सीबीटी अभी हुआ भी नहीं है। और यहाँ बात किया जा रहा है कि June-July तक NTPC और ग्रुप डी वालों की Joining हो जाएगी, यानी महज चार पाँच महीने में। आप समझ रहे हैं, महज चार पाँच महीने में ये लोग Joining करा देंगे, यानी कि जो सूरज पूरब से निकलता है लोग पश्चिम से निकाल देंगे। ये लोग ऐसा बोल रहे हैं, इसलिए मैं लिखा हूँ। ये रेल मंत्री साहब बोले ऐसा, मैं प्रूफ दिखाता हूँ, ठीक है। किस स्पीड से चच्चा जरा हमको ही बता दो, आखिर किस स्पीड से लोग प्रोसेस करेंगे कि June-July तक Joining हो जाएगी। अभी 2018 वालों की Joining तो कंप्लीट हो नहीं पाई है और ये 2019 की भर्ती की Joining मात्र चार महीने में करा देंगे। आप सोचो मतलब कि ये लोग क्या फेंक रहे हैं। शायद चुनाव नज़दीक आ गया इसलिए इस लोग ये लोग कुछ भी बोल दे रहे हैं, मतलब कि जो पॉसिबल ही नहीं है। आखिर किस स्पीड से कराएंगे? अभी चार मार्च तक तो रिपोर्ट इन लोगों को मिलेगा, जो कमेटी बनी है उसका, कि आगे क्या करना है, कैसे करना है, रिजल्ट रिवाइज करना है कि नहीं करना है, करना है तो क्या उसमें करना है, किस फॉर्मूले से रिवाइज करना है, और C B T two group से हटाना है कि नहीं हटाना है, मेडिकल स्टैंडर्ड वापस करना है कि नहीं करना है, नॉर्मलाइजेशन पे क्या करना है, मतलब बहुत कुछ अभी उस पर आप जान रहे हैं। अभी उसके बाद ये लोग निर्णय लेंगे, उसके बाद कहीं ये लोग एग्जाम करा पाएंगे, <coughs> ठीक है। मतलब कि हम ग्रुप डी की बात करें और C B T C B T two फिर इसका होगा, अभी रिजल्ट रिवाइज करेंगे तब कई लोग सी बी टी टू कराएंगे NTPC का। तो आप सोच लो मतलब कि कितना फास्ट लोग प्रोसेस करा रहे हैं। मैं दिखाया था कहाँ से न्यूज़ मिला, ये देखिए, ये देखिए विकास भदौरिया, रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव का बड़ा ऐलान, June-July तक NTPC और लेवल वन के सभी परीक्षार्थियों को नौकरी मिल जाएगी। वो भी सभी लिखा है, एक दो नहीं, ऐसा नहीं स्टार्ट होगा, केवल सभी की बात कर रहे हैं, मतलब जो बिल्कुल इम्पॉसिबल है। सभी तो अट्ठारह का भी नहीं हो पाया है, तो अट्ठारह का Joining अभी लटका हुआ है, और ये दो हज़ार उन्नीस सभी को June-July तक कंप्लीट करा देंगे। जबकि रेलवे में कभी भी पॉसिबल ही नहीं है कि एक से डेढ़ महीने में सभी की Joining करा दे। रेलवे में जानते हैं क्या होता है, Joining का प्रोसेस दो साल तीन साल तक चलता रहता है, ठीक है। तो ये सभी वर्ड यूज़ किए, मतलब सोच लीजिए ये लोग क्या बोल रहे हैं, शायद भांग खा लिए हैं क्या ऐसे बोल रहे हैं, जो चीज़ पॉसिबल ही नहीं है किसी भी कीमत पर, कितना भी फास्ट प्रोसेस ये लोग अपना ले। ये तो वही हाल हो गया है जैसे 2012 में यूपी बीजेपी का घोषणा पत्र जारी होता है, छः महीने में हम सारी भर्तियां कंप्लीट कर देंगे, नब्बे दिन में कंप्लीट ये कर देंगे वो कर देंगे, कोई भर्ती आई नहीं नब्बे दिन कंप्लीट क्या करेंगे। तो वही चीज़ यहाँ पे चल रहा है फ्रेंड्स, चुनाव आ गया फिर से यूपी में, शायद इसीलिए ऐसा कुछ बोला गया है जो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। अगर हम मान ले बहुत फास्ट प्रोसेस होता है, यानी कि मान ले चार मार्च को रिपोर्ट सौंप देते हैं, चार मार्च के बाद पाँच छः तक, <coughs> तो हम कह दें कि ये लोग रिजल्ट दे देंगे जो सी बी टी वन का रिवाइज वाला दस मार्च तक अगर दे देते हैं, और सी बी टी टू हम मान लेते हैं मार्च के लास्ट वीक में भी करा देते हैं, पच्चीस से तीस तक जो भी है, ठीक, तो जो उसका रिजल्ट होगा सी बी टी टू का वो कम से कम जून तक जाएगा। फिर उसके बाद कहीं सी बी एट है, मतलब कहीं स्किल टेस्ट है, कहीं कुछ है, कहीं साइको टेस्ट है, तो आप सोच लो मतलब उसमें कितना टाइम लगेगा। <coughs> और अगर हम ग्रुप डी का बात करें तो इसका क्या है, अभी मान लीजिए कुछ भी कंफर्म नहीं है, अगर इसका एग्जाम ये लोग अप्रैल से स्टार्ट कराते हैं तो अप्रैल से जून तक तो एग्जाम ही चला जाएगा, तो लोग Joining कब कराएंगे? मतलब कौन सा नशा कर रहे हैं, कितना सस्ता वाला, मुझे यही नहीं समझ में आ रहा है, ये चल क्या रहा है आखिर। अरे भैया बोलो तो कुछ सोच समझ के बोलो जो बच्चे एक्सेप्ट कर ले, ठीक है।
सभी लगभग ग्रेजुएट यहाँ पे बहुत कम होंगे जो ट्वेल्थ पास है या फिर टेंथ पास है। इतना तो कॉमन सेंस उनके पास भी है कि रेलवे की भर्ती दो महीने में कभी कंप्लीट नहीं हो सकती, तीन महीने में कभी कंप्लीट नहीं हो सकती है। जब आज तक दो हज़ार अठारह भर्ती कंप्लीट नहीं हो पाई है, ठीक है, जिसको लगभग पाँच साल हो गए, और ये कैसे कंप्लीट हो जाएगी? मतलब हद होता है किसी भी चीज़ का। जब तक बैलेंस पैनल नहीं आता तब तक भर्ती कंप्लीट नहीं होती है। अभी ग्रुप डी की भर्ती पुरानी चली रही है, अभी कहीं पैनल फोर आया है, कहीं पैनल फाइव आ रहा है, कहीं कुछ हो रहा है, कहीं कुछ हो रहा है। अभी आरपीएफ की वैकेंसी कंप्लीट नहीं हुई, Joining कंप्लीट नहीं हुई, एएलपी टेक की Joining कंप्लीट नहीं हुई है। मतलब लिमिट होता है कुछ भी बोलने का। तो फ्रेंड्स ये सब बिल्कुल फेक है, ये लोग पता नहीं कहाँ से हवाबाजी कर रहे हैं। ऐसे बातों पर लोग विश्वास मत करिएगा। अगर कितना भी जल्दी प्रोसेस कर लेंगे इस साल तो Joining इंपॉसिबल है, चाहे कुछ भी कर ले, ठीक है। 2022 में बिल्कुल इंपॉसिबल है, चाहे कुछ भी हो जाए, कोई भी स्पीड कोई भी फॉर्मूला लगा ले, नहीं हो पाएगा। आप खुद लॉजिकली सोचो, प्रैक्टिकली सोचो, क्या कभी पॉसिबल हो पाएगा? जब दो हज़ार अठारह वैकेंसी जब तक कंप्लीट नहीं हो पाई है तो उन्नीस की वैकेंसी कैसे कंप्लीट हो जाएगी जब अभी तक एक एग्जाम तक नहीं हो पाया है? खुद अंदाजा लगा लो। तो ये बिल्कुल फेक है फ्रेंड्स, <coughs> ऐसे बातों पर विश्वास ना करें। ये ट्वीट फेक नहीं है, ठीक है, रेल मंत्री जी के माध्यम से इनको पता चला होगा, लेकिन ये रेल मंत्री जी की बातें फेक है। मैं कहता हूँ ना कि इन लोग के बातों पर विश्वास मत किया करो, कोई नेता हो कोई मंत्री हो, जब तक ऑफिशियल साइट पर कुछ ना आ जाए तब तक आप लोग विश्वास ना किया करें। ये लोग मीडिया इंटरेक्शन में क्या बोल रहे हैं, इंटरव्यू में क्या बोल रहे हैं, ये सब बातों पर फर्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि ये सब बात बिल्कुल फेक होते हैं। ये सब क्या होता है, केवल चुनावी मुद्दे होते हैं और चुनावी मतलब भाषण होते हैं, इनका रियलिटी से कोई लेना देना नहीं होता है, मैं हमेशा कहता हूँ। हाँ, अगर पीटीआई के माध्यम से कोई न्यूज़ आता है तो बिल्कुल जेन्युइन होता है, उस पर आप विश्वास कर सकते हैं, क्योंकि वो भी ऑफिशियल साइट की तरह होता है, आरआरबी की ही तरह होता है, तो वहाँ से कोई इन्फॉर्मेशन मिलता है तो आप मान सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये सब क्या है, महज ट्वीट में दिखाया जा रहा है। <coughs> अभी आपको मालूम होगा सुशील कुमार मोदी भी बोल दिए थे कि रेल मंत्री सारी बातें मान लिया। भैया बात मान लिया तो फिर ये क्यों ले रहे सजेशन वगैरह, नहीं लेना चाहिए था ना, तुरंत हम इनको रिवाइजल जारी कर देना चाहिए था, लेकिन ऐसा कुछ हुआ अभी तक नहीं हुआ। तो जैसे वो बात फेक था फ्रेंड्स, वैसे ये बात भी फेक है। इन लोगों का काम है केवल फेक न्यूज़ फैलाना, क्योंकि इलेक्शन का टाइम है, तो आप लोग को गुमराह नहीं होना है। अभी इतना फास्ट Joining नहीं हो सकता है, मैं आपको बता चुका हूँ। इनका Joining जो दो हज़ार तेईस लास्ट तक जाएगा लगभग, उससे पहले स्टार्ट नहीं हो पाएगा Joining, और कंप्लीट तो नहीं हो पाएगा दो हज़ार तेईस में भी, ठीक है। मैं जैसे बता रहा हूँ ना कि अभी दो हज़ार अठारह वैकेंसी कंप्लीट नहीं हो पाई है, तो उन्नीस वाली वैकेंसी दो हज़ार तेईस में ही कंप्लीट हो जाएगी, पॉसिबल ही नहीं है, बिल्कुल इंपॉसिबल है कि दो हज़ार तेईस में Joining कंप्लीट हो जाए। दो हज़ार तेईस के लास्ट तक Joining जरूर स्टार्ट हो जाएगा, बट कंप्लीट नहीं हो पाएगा। कंप्लीट होने में दो हज़ार पच्चीस छब्बीस भी लग सकता है, सत्ताईस लग सकता है, कोई नहीं जानता है, बट हाँ दो हज़ार तेईस के लास्ट में Joining दोनों के स्टार्ट हो जाएंगे, NTPC के भी और ग्रुप डी के भी, इसमें कोई डाउट नहीं है। और अगर एग्जाम की बात करें फ्रेंड्स कब तक हो सकता है, तो जब तक अभी रिपोर्ट नहीं आता तब तक कुछ कहा नहीं सकता कब तक एग्जाम होगा कब तक नहीं होगा। अभी ग्रुप डी में देखिए नया इशू खड़ा हो गया है एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसी को लेकर के, लड़के अब इसके खिलाफ विरोध कर रहे हैं कि अब एनएसआईटी हटना चाहिए, टीसीएस आना चाहिए। आप लोग भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आप किस एजेंसी से एग्जाम कराना चाहते हैं, एनएससीआईटी से या फिर टीसीएस से। और कमेंट करने से पहले दोनों का बैकग्राउंड पता कर लीजिएगा, एनएससीआईटी का बैकग्राउंड क्या है, टीसीएस का बैकग्राउंड क्या है, टीसीएस ने कितने एग्जाम्स कराए रेलवे में, एनएससीआईटी ने कितने एग्जाम्स कराए रेलवे में, फिर अदर डिपार्टमेंट कहीं भी, और उनका रिजल्ट क्या आ रहा है, क्या बैकग्राउंड है, जरूर कंफर्म कर लीजिए, तब कमेंट बताइएगा कि किस एजेंसी को एग्जाम कराना चाहिए, क्योंकि रेलवे ऐसे मनमानी नहीं कर सकता है लास्ट टाइम पे, जबकि सबको मालूम था अभी तक क्या था, टीसीएस ही सारे एग्जाम करा रहा था, एम आई कैटेगरीज का भी वही कराया, NTPC का भी वही कराया, ग्रुप डी का भी वही करा था फरवरी में, लेकिन जब एग्जाम पोस्टपोन हो गया इन्हीं लोगों की गलती की वजह से, और आगे अप्रैल में क्या है टीसीएस बिजी हो जा रहा है एसएससी के एग्जाम्स में अप्रैल से लेकर के अगले साल जून तक, तो फिर इन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए अचानक एनएसआईटी को एग्जाम दे देंगे। इनको रुकना चाहिए एसएससी के लिए, एसएससी का एग्जाम ओवर हो जाए तो फिर टीसीएस से ही एग्जाम कराए। <coughs> अब इसका मतलब ये भी हुआ ना कि अदर कोई ऑर्गेनाइजेशन कमीशन है, एसएससी वगैरह है, अगर टीसीएस नहीं खाली तो किसी से एग्जाम करा दो भी एनएसआईटी करा दे, तो ऐसा नहीं होगा ना, ऐसा उनका क्या होगा, लेवल डाउन हो जाएगा ना, ऐसे गलत बात है। तो इन्हें एनएसआईटी से एग्जाम नहीं करना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। आप लोग इसे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि एनएसआईटी से एग्जाम कराना चाहिए नहीं चाहिए कराना चाहिए, या फिर टीसीएस एग्जाम कराना चाहिए, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं फ्रेंड्स। लेकिन इन सब बातों पर ध्यान न दें, बिल्कुल फेक है। इतने स्पीड से कभी भी कोई बात पॉसिबल है ही नहीं, इतनी फास्ट Joining हो ही नहीं सकती है, बस यही आप जान जाओ। ये लोग इतना हवा में बात कर रहे हैं जैसे लग रहा है पी ली है, मुझे समझ नहीं आ रहा है। आप लोग खुद कमेंट बॉक्स में बताओ <laughs> क्या ये बातें पॉसिबल हैं, क्या Joining इतना फास्ट हो सकती है कभी, क्या आज तक रेलवे में कभी हुई है, रेलवे में किसी भी डिपार्टमेंट इतना फास्ट Joining कैसे हो सकता है? अरे भाई सोचो, अभी जिसका फर्स्ट स्टेज तो हुआ ही नहीं है, फिर second stage, third stage, <coughs> group D की ही हम बात करें, एक सीबीटी अगर हो रहा है तो भी सीबीटी के बाद क्या होगा, इसका रिजल्ट आएगा। सीबीटी अगर जून तक चलता है तो रिजल्ट इसका आएगा कहीं सितंबर अक्टूबर तक, फिर उसके बाद इसका फिजिकल कहीं आपका नवंबर दिसंबर तक जाएगा लगभग, ठीक, दिसंबर में फिजिकल होगा, फिर उसके बाद इसका मेडिकल फरवरी मार्च तक जाएगा, अगले साल वैसे पहुंच गया, फिर मेडिकल फरवरी मार्च तक जाएगा, आप समझ सकते हो। फिर Joining कहाँ जाएगा, June-July से पहले कहाँ स्टार्ट हो पाएगा, आप खुद सोच लो, ठीक। और ये इसी June-July की बात कर रहे हैं, लग रहा है 2023 बोलना चाहे 2022 बोल दिए। और ये NTPC की हम बात करें तो अभी अगर मान लीजिए रिजल्ट आ जाता है मार्च महीने में और इसका CBT 2 भी हम मार्च में ही सब कुछ कर लेते हो जाता है, तो फिर क्या होगा, इसका फिर रिजल्ट जो होगा जून तक आएगा कहीं। अब फिर उसके बाद कहीं अगस्त में आपका स्किल टेस्ट वगैरह यानी कि सी बैट या फिर और भी जो ये साइको टेस्ट वगैरह वो होते हैं, ठीक है, तो वो कहीं आपके आ, हो पाएंगे कब तक, आ, हाँ अगस्त में मतलब हो पाएंगे, फिर उनका रिजल्ट कहीं अक्टूबर तक आएगा, फिर उसके बाद इनका डीवी मेडिकल, मतलब समझ सकते हो कितना मतलब टाइम लगने वाला है। तो ये लोग हवाबाजी कर रहे हैं, ऐसे बातों पर आप लोग को विश्वास नहीं करना है और इतना जल्दी कोई Joining नहीं हो सकता है, बिल्कुल इम्पॉसिबल है, ठीक है फ्रेंड्स। तो बस मैं यही आपको बताना चाहता था, ऐसे न्यूज़ से आप लोग दूर रहें, केवल अपने प्रिपरेशन पर फोकस करें। और मुझे इस न्यूज़ सुबह मिल गया था, बस टाइम नहीं मिल पाया कि मैं आपको अपडेट दे पाऊँ, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।